रात के इतने सारे बर्तन सामके टाइम में धोने के लिए ने बहुत सारा बर्तन हो जाता है दूद्ध वाला बर्तन उची तरह छोड़ दी हलो आप सब लोग अमिद करते हूं आप सब बहुत ही चोंगे हम सब लोग बैचे हैं रात के इतने सारे बर्तन है इसे भी ट्रोली में डालना है और फटापर से खाना बनाओंगी और हाँ आप लोग ना वीडियो को लाइक करना भूल गया है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए एक वीडियो के पीछे बहुत महिनत करना पड़ता है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा आज मैं स्टाइटिंग में ही बोल रही हूँ मुझे लगता है आपका सो ज्यादा फ्रेंट तो भूली जाते है लाइक करना तो प्लीज आप लोग बूलिए मत लाइक जरूर कीजिएगा तो चलिए मिलते तो इधर बाद आप लोगों से मौर्निंग में बहुत सारे काम होते हैं उसे किसी भी तरह खतम करना ही पड़ता है अगर थोड़ा भी टाइम इधर उदर हुआ तो बहुत सारे काम रुक जाते हैं और मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता है तो आज मैं आप लोग के साथ अपना मौर्निंग रूटीन सेर कर रही हूँ कि मैं किस तरह से अपने मौर्निंग के कामों को मैनेज करती हूँ और मेरी एक चार साल की बेटी है जो कि आप लोग रेगुलर मेरे ब्लॉग में देखते हैं बहुत ज़दा नौटी है तो उस पे भी ज़दा ज़दा ध्यान देना पड़ता है और मेरे हजबन भी ओफिज आते है तो उनके लिए भी यह मतलब खाना जल्दी बनाना और फिर लंच बॉक्स रेडी करना तो यह सारे चीजे मॉर्निंग में ही करना पड़ता है तो बहुत सारे काम का प्रेशर आ जाता है और यह सब कामों के बीच में अपने उपर भी ध्यान देना पड़ता है अपने लिए भी टाइम निकालना बहुत जरूरी है तो मैं किसी और वीडियो में सेयर करूंगी कि म अपने आपको fit रखने के लिए क्या क्या करती हूँ वैसे तो अभी मैं योगा कर रहे हूँ और सुबह में जब भी मेरे पास time मिलता है तो थोड़ा ना थोड़ा मैं योगा जरूर करती हूँ पहले मैं regular yoga करती थी आजकल इतना time नहीं मिलता है तो मैं नहीं करती हूँ यह सब थोड़े बहुत जो हलका फुलका exercise यह वही में कर लेती हूँ और इतना भी करती हूँ ना तो मेरे लिए बहुत अच्छा होता है माइन बहुत ज़्यादा रिलेक्स हो जाता है और अपने आपको positive रखना भी बहुत जरूरी है क्योंकि हाजकल बहुत negative ख्यालों में लोग रहते हैं और बाहर का महौल तो आप देखी रहे हैं तो थोड़ा सा exercise करना भी बहुत जरूरी है आज है Sunday और अभी 7.30 हो रहा था तो आज मैं अराम-अराम से सारे काम कर रहे हूँ क्योंकि husband को office नहीं जाना है नहीं तो regular day में क्या होता है ना कि मुझे सारे काम जल्दी जल्दी खतम करने पड़ते हैं मेरे घर में आट बचे पानी आ जाता है तो आट बचे से पहले जितने भी cleaning का काम होता है ना वो खतम करना पड़ता है और शाथी-शाथ खाना भी बनाते रहती हूँ अपने के बाद ही में लगा देती हूँ तो इस तरह से मैं अपने काम को manage करती हूँ क्योंकि कोई भी काम अगर करते है ना प्रेशर ले के नहीं करना चाहिए प्रेशर ले के अगर काम करेंगे ना तो आपका काम भी नहीं होगा और उपर से आपका दिमाग खडाफ तो हो गई ही क्योंकि सरदर्द तो बहुत गंदियादत है वो जल्दी पकर लेता है और मेरे साथ भी ऐसा ही होता है तो मैं pressure लेके कोई काम नहीं करती हूँ, अराम अराम से करती हूँ, जितना होता है उतना करती हूँ, बागी का काम में छोड़ देती हूँ एक house wipe के उपर बहुत सारे जीमेदारिया होती है, घर का भी काम देखना पड़ता है, बाहर का भी काम देखना पड़ता है, बच्चे को देखना पड़ता है और घर में अगर आप family के साथ रहते हो तो family में बहुत सारे लोग रहते हैं और शब का ख्याल भी रखना पड़ता है कुछ लोगों को लगता है ना कि घर का काम करना बहुत असान होता है इतना असान नहीं होता है जितना की देखने में लगता है घर में बहुत सारे काम होते हैं एक काम नहीं होता है अगर गिंती करो तो गिन नहीं सकेंगे कि कितना काम होता है तो इस आड़े काम की responsibility एक house wipe के उपड़ी होता है घर का पोछा लगाना जैसे ही खतम हुआ वैसे ही पानी आ गया तो आधा से पौन घंटे लगता है घर की cleaning करने में आज तो मुझे ज्यादा टाइम नहीं लगा है क्योंकि रस्टिंग में पहले ही कर चुकी थी तो सुबह जारू लगातने से पहले में रस्टिंग कर लेती मेरा बात्रूम का इनल वहां से पानी कम आता है उसका प्रेशर कम रहता है तो इसलिए में किचें में क्या करता हूं नहाने के यूज हो जाता है और उसी टाम में बाल्टिंग को खंगाल के फिर्ज़शे रख देती हूँ तो अभी देखे हो पिई से तो उसके लिए मैं करेला को पहले बोल करूंगे और देखे बीज में काली हूँ इसके साथ भोल करना है तो अभी मैं नमक डाल दी हूँ और invent इसे पुरह बनाई हूँ देखिए इतने सारे काम खतम करने के बाद अभी मैं चाय बनाई हूँ तब हम लोग चाय पियेंगे क्यूंकि हस्पन सो रहे दिरिशाणी भी सो रही थी तो मैं लेट से बनाती हूँ जब उठते हैं तब हमें चाय बनाती हूं और सुबह तो मैं गडम पानी पी मस्टरट पेस्ट टाल के बनाती हूँ और उसकी रेसिपी में अल्रेडी सेयर कर चुकी हूँ चाय तो आप मेरा पुराना ब्लॉक देख सकते हैं तो नहीं होगा तो उसका लिंक में रिस्क्रिप्सन बॉक्स में देदूंगी यहां पर आलो मतर की सिंबल से सबची बना रह में जीरा डाले हैं और अभी में एक हरेले का बीच डाल दी हूँ और इसे थोड़ा टैम तक फ्राइ कर लूंगे उसके बाद प्यास डाल दी हूँ प्यास को भी गोल्ड vantageng ब्राउन हुने तक फ्राइ कर लेंगे और जो अध्रक लेसन का पेंस्ट बना कर रखे थे उसे में डाल दूंगी और अधरक लेजन को भी अच्छे से भूल नेंगे ताए कि उसका कच्छा पर निकल जाए और रेगुलर का जो मसाला होता है ने वही डालेंगे धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दे पाउडर, लाल मिच का पाउडर, काली मिच का पाउडर और नमक श्वात के नुसा डाल नेंगे और मसाली को अच्छे से भूनेंगे आभी देखिए मसाले बहुत अच्छे से भून गये हैं तो अभी जो करेला में फ्राइ करके रखी हूँ उसके अंदर ये मसाले को भर देंगे और भरवा में जादा नहीं बना रही हूँ एक ही करेला का में बना रही हूँ क्योंकि मेरे हजबन को जादा पसंद आता है वैसे ये करेला खाने में बिल्कुल भी करवा नहीं लगता है भड़वा बहुत टेश्टी बना वा था और यह भड़वा जटपट बन भी जाता है तो मैं जब भी भड़वा बनाती हुँ ना ग्रेवी वाला बनाती हुँ तो आधा जो मशाला बचला भ़ोगा था उसमें मैं पानी डाल दी हुँ और अभी थोड़ा सा नमक भी डाली हूँ अभी ग्रेवी में उबाल आ गया है तो मैं करेला को रखती हूँ और अभी से धक्के धिमियाज पर पकने के लिए छोड़ देंगे दो से तिन जिर तक ये करेला का भड़वा बनके रेडियो जाएगा खाना बनाने के बाद एक बहुत बड़ा काम होता है वो है द्रिशानी को खिलाना तो अभी मैं द्रिशानी को खिलाऊंगी खाना तो यहाँ पर मैं बना के रख दी हूँ आलो मटर की सबजी और ये है करेला का भड़वा दाल और चावल तो अभी मैं दिर्शानी को खाना किलाओंगी खाना किलाने के बाद मैं नहाओंगी उसके बाद पूजा करूँगी फिर उसके बाद मैं खाओंगी तो इतने सारे काम होते हैं मॉर्निंग में दो बजगे आभी जाकर मैं आप लोगों से मिल रही हूँ और कितना भी जल्दी उठो और वीडियो के साथ अगर काम करते हो ना वीडियो सूट करते हो तो लेट तो होता ही है तो इसलिए मैं मॉर्निंग में ज्यादा तर वीडियो आजकल सूट नहीं कर पाती हूँ आप लोगों को दिखाना था तो बहुत सारे फ्रेंड पूछते है कि मॉर्निंग का रूटीन थोड़ा बहुत सेयर किया किजिए तो आज मैं थोड़ा बहुत सेयर की हूँ आप लोग के साथ वीडियो रिकॉर्ड करकर करके अगर आप कोई काम करते हो ना तो काम करने में डबल टाइम लगता है जो काम आप आदा फंट में करोगे वो सिधा एक घंटा लगता है क्योंकि बार-बार जाके वीडियो को चेक करना पड़ता है वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है यह नहीं हो रहा है कभी मैं आप लोगों के साथ सेयर करूंगी कि मैं किस तरह से वीडियो रिकॉर्ड करती हूँ कितना टाइम लगता है किस तरह से कैमरा करते हूं एक-एक छोटी-छोटी चीज को मैं देखती हूं गुड इवनिंग दोश्टों अभी देखिए सारशाथ हो गया और अभी बचे का मूठन हमेसा एक जैसा नहीं होता है कभी-कभी बचते कुद से बैठ जाते हैं पड़ने के लिए कभी कभी तो हम लोगों को जबरदस्ति करना पड़ता है कि बैट के पढ़ो पढ़ो तो बच्चे जब खुद से बैट के बढ़ते हैं तो बहुत अच्छा लगता है द्रिशानी आज खुद से बैट के बढ़ रही है तो अभी मैं थोड़ा बहुत उसे पढ़ाऊंगी यहा करना चाहिए जैसे कि मैं सिलाई करती हूं और बहुत सारे चीजे मुझे आती है शादी से पहले में करती थी लेकिन आजकल नहीं कर पाती हूं मैं टाइम निकालके और वो सब चीजे भी मैं ट्राइ करूंगे और आप लोग के साथ सेर भी करूंगे तो चलिए आज का वीडियो यहीं तक था चोटा सा ब्लॉग है उमीद करता आप लोगों को पसंद आएगा अभी भी मेरी तब्बेत अच्छी नहीं है आवाद से एक इंट्रेस्टिंग ब्लॉग के साथ तब तक के लिए बाबाय टिकर थैंक्स पर ऊचिंग गुड़नाइट स्विट ड्रीम और हाँ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत बोलेगा जाते जाते सब्सक्राइब भी कर लेजेगा